हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Hindi English improver में। मैं Rajesh Kumar Sahu. Dear student, प्रस्तुत वीडियो में क्लास 12 हिंदी से जो अनिवार्य संस्कृत का खंड, उसमें से सुभाषितानि नामक जो पाठ है उसके सभी श्लोक हिंदी अर्थ सहित इस वीडियो में बताए गए हैं। तो आइए इस वीडियो को देखते हैं। पहला श्लोक है, भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम। हिंदी अर्थ देखते हैं, सभी भाषाओं में देववाणी अर्थात संस्कृत सर्वाधिक प्रधान, मधुर और दिव्य है। निश्चय ही उसका काव्य मधुर है तथा उससे भी अधिक मधुर उसके सुभाषित वचन है। श्लोक नंबर दो, सुखार्थिनः कुतो विद्या कुतो विद्यार्थिनः सुखम सुखार्थी वा त्यजेत विद्या विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। अब अर्थ देखते हैं, सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ तथा विद्या चाहने वाले को सुख कहाँ। सुख की इच्छा रखने वाले को विद्या के चाह त्याग देनी चाहिए और विद्या की इच्छा रखने वाले को सुख त्याग देना चाहिए। तीसरा श्लोक देखते हैं, jal bindu nipaten क्रमशः पूर्यते घटः सा हेतु सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। बूंद बूंद जल गिरने से क्रमशः घड़ा भर जाता है, यही सभी विधाओं धर्म तथा धन पर लागू होता है। कहने का तात्पर्य है कि विद्या, धर्म एवं धन की प्राप्ति के लिए उद्यम के साथ साथ धैर्य का होना भी आवश्यक होता है। अगला श्लोक है, काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमतां व्यसनेन च मूर्खाणां निद्रया कलहेन वा। बुद्धिमान लोगों का समय काव्य एवं शास्त्रों के आनंद में व्यतीत होता है तथा मूर्ख लोगों का समय बुरी आदतों में, सोने में एवं लड़ाई झगड़ा करने में व्यतीत होता है। अगला देख लेते हैं, न चौर्यहारम न च राजहार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी व्यय कृते वर्धता एवं नित्यम विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। विद्या रूपी धन सभी धनों में मुख्य होता है। इसे न तो चोर चुरा सकता है, न राजा छीन सकता है और न ही भाई इसे बांट सकता है और न तो यह बोझ ही बनता है। यहाँ कहने का मतलब है कि अन्य संपदाओं की भांति विद्या रूपी धन घटने वाला नहीं है, यह धन खर्च करने से और अधिक बढ़ता है। अगला श्लोक है, परोक्षे कार्य हंतारम प्रत्यक्ष प्रियवादिनम वर्जयेत्तादृशम मित्रम विषकुंभम पयोमुखम। पीठ के पीछे कार्य को नष्ट करने वाले तथा सामने प्रिय बोलने वाले मित्र का उसी प्रकार त्याग कर देना चाहिए जिस प्रकार मुख पर दूध लगे हुए विष से भरे घड़े को छोड़ दिया जाता है।
अगला देखते हैं, उदेति सविता तामस ताम्र एवास्तुमेति च संपतो च विपत्तो च महताम एक रूपता। महान पुरुष सुख और दुख में उसी प्रकार एक समान रहते हैं जिस प्रकार सूर्य उदित होने के समय भी लाल रहता है, ताम्र रंग का रहता है और अस्त होने के समय भी। अर्थात महान और ज्ञानी पुरुष सुख दुख से प्रभावित नहीं होते हैं। अगला है, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परपीडनाय खुलस खलस्य साधो विपरीत ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। दुष्ट व्यक्ति की विद्या वाद विवाद के लिए, संपत्ति घमंड के लिए एवं शक्ति दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए होती है। इसके विपरीत सज्जन व्यक्ति की विद्या ज्ञान के लिए, संपत्ति दान के लिए और शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है। अगला है, सहसा विद्धित्या क्रियां विवेकः परमा पदाम पदम प्रवृते ही विमर्श कारिणम गुणलुब्धा स्वमेव संपदा। बिना सोचे विचारे कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। अज्ञान, अज्ञानता आपत्तियों का स्थान होता है। सोच विचार कर कार्य करने वाले व्यक्ति का गुणों की लोभी अर्थात गुणों पर खुश हो जाने वाली संपत्तियों की देवी लक्ष्मी स्वयं चुन लेती हैं। अर्थात ठीक प्रकार से किया गया कार्य ही भलीभूत होता है। अतिशीघ्रता किसी बिना विचारे किए गए कार्य का परिणाम हमेशा अहितकर ही होता है। अगला देख लेते हैं, वज्रादपि कठोराणि मृदूनि कुसुमादपि लोकोत्तराणाम चेतांसि को न विज्ञातुमर्हति। असाधारण पुरुषों के हृदय वज्र से भी कठोर तथा पुष्प से भी कोमल होता है, इस बात को भला कौन जान सकता है। अगला है, प्रीणाति यः सुचरितैः पितरं स पुत्रो यद् भर्तुरेव हितमिच्छति तत्र कलत्रं तनिमत्रमापदि सुखे च समक्रियं यद एतत्रयं जगति पुष्य पुण्यकृतो लभन्ते। अपने अच्छे आचरण से पिता को प्रसन्न रखने वाला पुत्र, पति का भला चाहने वाली स्त्री तथा दुख एवं सुख में एक जैसा व्यवहार करने वाला मित्र, इस संसार में ये तीनों चीज़ें जिस व्यक्ति को मिल जाती है वह व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। अगला है, कामान दुग्धे विप्रकर्षति लक्ष्मी कीर्तिसुते दुष्कृतम या हिनस्ति शुद्धां शांतां मातरं मंगलानां धेनुः धीरा सूनृतां वाचमाहु। ज्ञानियों ने सत्य एवं प्रिय वाणी को शुद्ध, शांत एवं मंगलों की माता रूपी गाय की संज्ञा दी है, जो इच्छाओं को दुहती अर्थात पूरा करती है, दरिद्रता को नष्ट करती है, कीर्ति यश को जन्म देती है एवं पाप का नाश करती है। इस प्रकार सत्य और प्रिय मधुर वाणी को मानव की सिद्धियों को पूर्ण करने वाली कामधेनु गाय की तरह बताया गया है। अगला है, व्यतिसृजति पदार्थान्तरं कोऽपि हेतुः न खलु बहिरूपाधिप्रीतयः संश्रयन्ते विकसति हि पतंगेव स्वदेव पुंडरीकं द्रवति च हिमरसमाद्रुते चंद्रकांता। पदार्थों को मिलाने वाला कोई आंतरिक कारण ही होता है, निश्चय ही प्रेम बाह्य कारणों पर निर्भर नहीं होता है। जैसे कमल सूर्य के उदय होने पर ही खिलता है और चंद्रकांत मणि चंद्रमा के उदय पर होने पर ही द्रवित होती है। अगला श्लोक देखते हैं। निंदन्तु नीति निपुणा यदि वा स्तुवन्तु लक्ष्मीः समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम अद्यैव वा मरणमस्तु युगांतरे वा न्यायात् पथः प्रविचलन्ति पदम न धीरा। नीति में दक्ष लोग निंदा करें या स्तुति, चाहे लक्ष्मी आए या स्वयं इच्छा से चली जाए, मृत्यु ही आज आ जाए या फिर युगों के बाद हो, धैर्यवान पुरुष न्याय पथ से थोड़ा भी विचलित नहीं होते हैं। अर्थात यहाँ यह बताया गया है कि धीरज धारण करने वाले लोग कर्म पथ पर अडिग होकर चलते रहते हैं जब तक उन्हें लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। अब अंतिम श्लोक है, ऋषियो राक्षसी माहु वाच मुन्मत द्रप्तयोः सा योनिः सर्ववैराणां सा हि लोकस्य नृशत्रुः। ऋषियों ने उन्मत्त तथा अहंकारी लोगों की वाणी को राक्षसी वाणी कहा है, जो सभी प्रकार के बैरों को जन्म देने वाली एवं संसार की विपत्ति का कारण होती है। Please share this video to all your friends. Thanks for watching.